सो जय हिंद एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं उन मिस्टेक्स की जो आप अक्सर करते हैं ओएमआर को फिल करने में। और बेसिकली ना केवल ओएमआर बल्कि आपकी जो स्कैनेबल अटेंडेंस लिस्ट होती है जो कि यूपीएससी के थ्रू आपको एग्जाम सेंटर पे मिलेगी लिस्ट, उसमें होने वाली गलतियां। क्योंकि एक छोटी सी गलती से आपका पेपर चाहे जितना भी अच्छा हुआ हो, अगर आपने एक छोटी सी गलती की तो आपका पूरा पेपर कैंसिल हो जाएगा और रिजल्ट इनवैलिड हो जाएगा। तो बेसिकली आपको इन सारी गलतियों के ऊपर ध्यान देना है जो मैं अभी आपको सिखा रही हूँ, क्योंकि आप कई सारे बच्चे इसमें ऐसे हैं जो ट्वेल्थ पास हैं, जिनके जीवन का ये पहला कॉम्पिटिटिव एग्जाम होगा जहां वो बैठ करके अपने सपनों को साकार करेंगे। बस उनको ध्यान देना है इन छोटी गलतियों का। तो बच्चों इन सारी गलतियों पे ध्यान दीजिएगा। बढ़ते हैं वन बाय वन मिस्टेक्स पे कि जो अक्सर OMR sheet पे होती हैं। सबसे पहली चीज, आपकी OMR sheet जो होगी वो कुछ इस टाइप की होगी, ठीक है, जहां पे कुछ कॉलम्स होंगे, सेंटर नेम लिखने होंगे, subject, booklet series number, subject code दिया जाएगा, सब कुछ एडमिट कार्ड में मेंशन होगा, रोल नंबर यहाँ पे फिल करना होगा, यहाँ अटेंडेंस नंबर लिखा जाएगा और कुछ इस टाइप की आपकी OMR sheet होगी। तो अब होने वाली क्या-क्या गलतियां हैं इसमें, जैसे फर्स्ट मिस्टेक आपको जो ध्यान रखनी है, यूपीएससी का जो पेपर होता है उसमें आपको मैथ्स का पेपर चाहे जीएटी का पेपर, आपको जो क्वेश्चन पेपर मिलेगा उसके चार सेट होते हैं, ए बी सी डी। तो आपको ध्यान से देखना है कि आपका कौन सा सेट है। होते सब में सेम क्वेश्चंस हैं बट क्वेश्चंस के सीक्वेंस अलग-अलग होते हैं। तो अगर आपने अपने क्वेश्चन पेपर का नंबरिंग गलत कर दिया यानी कोड गलत कर दिया तो आप समझिए कि आपकी ओएमआर चेक नहीं हो पाएगी और सारे आंसर्स गलत हो जाएंगे आपके। चेक तो होगी बट भाई उसी सेट के हिसाब से आंसर्स चेक होगी। तो बेसिकली क्या है, बुकलेट सीरीज आपको ध्यान देना है, ए बी सी डी जो भी है उसी के हिसाब से आपको यहाँ पे सीरीज फिल करनी है। यहाँ ऊपर बॉक्स में लिखना है सीरीज का नाम और उसी बुकलेट जो आपने यहाँ लिखा है, जैसे ए है तो ए को सर्कल करेंगे, बी है तो बी को सर्कल करेंगे, सी है तो सी को सर्कल करेंगे। साथ ही साथ आगे जो होने वाली मिस्टेक है उसको भी ध्यान दे देते हैं। बुकलेट सीरीज नंबर कभी भी ब्लैंक ना छोड़ें, वरना आपको कौन सा क्वेश्चन पेपर मिला है और आपने किस क्वेश्चन पेपर के हिसाब से ओएमआर फिल की है ये एग्जामिनर को पता नहीं चल पाएगा, तो आपकी OMR sheet फिर से इनवैलिड हो जाएगी। तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे आपको बुकलेट सीरीज नंबर फिल करना जरूरी है। नेक्स्ट मिस्टेक जो मेजर मिस्टेक होती है वो है सब्जेक्ट कोड। सब्जेक्ट कोड जैसे जीरो टू है तो आपको जीरो फर्स्ट लेटर और बाद में टू को सर्कल करना है और बहुत ध्यान से करना है। अक्सर क्या किया करो कि पहले यहाँ लिख लिया करो और उसके बाद अपनी नंबर्स को, जैसे जो सबसे मेजर गलती होती है वो रोल नंबर में होती है। रोल नंबर को अक्सर फिल करते समय बच्चे बहुत सारी गलती कर देते हैं। हालांकि एक बात और ध्यान से मैं आपको याद दिला दूं कि अगर रोल नंबर आपका कभी भी जीरो से स्टार्ट है तो अपना दिमाग वहां बिल्कुल मत लगाइएगा कि स्टार्टिंग से जीरो की तो कोई वैलिडेशन नहीं, कोई मतलब नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपका रोल नंबर जीरो से स्टार्ट हो रहा है तो आपको जीरो को भी फिल करना है, लिखना है और उसको सर्कल भी करना है। तो जो भी लेटर्स हैं उसको यहाँ पे पहले फिल कर लो, फिर वन बाय वन वहां से ऊपर रीड करके उसके बाद नीचे उसको सर्कल करते हुए चले जाओ। सर्कलिंग करते समय ओएमआर आप अपने एग्जाम सेंटर में जब साढ़े नौ बजे पहुंच जाएंगे, अपने समय से आधे घंटे पहले, एग्जाम सेंटर एग्जाम समय से पहले आधे घंटे पहले, आपको एग्जाम स्टार्ट होने से पाँच मिनट पहले ही OMR sheet provide की जाती है ताकि आप ध्यान से समय रहते ही अपनी OMR sheet को ध्यान से भर सकें। तो ये सारी गलतियां आपको नहीं करनी, आपके एडमिट कार्ड में पहले से ही रोल नंबर मेंशन है, ठीक है। तो ये दो मेजर गलतियां और देख लीजिए आप। अगली बात, आपकी जो OMR का ये वाला सेक्शन होता है, इसको आप गलती से भी डैमेज ना करें। बहुत सख्त हिदायत है आपको कि ये वाला पोर्शन डैमेज नहीं होना चाहिए। साथ ही साथ ध्यान दीजिए, जब भी आप क्वेश्चन पेपर सॉल्व करते हैं तो क्वेश्चन पेपर को कई बच्चे OMR के ऊपर रख करके ही सॉल्व करना शुरू कर देते हैं, जिसके कारण कई बार OMR damage हो जाती है या इस सेक्शन को भी डैमेज कर देते हैं। पेपर को फोल्ड नहीं करना है, OMR को किसी भी कीमत पे आपको फोल्ड नहीं करना है, ठीक है। तो ध्यान रखना है कि ये पोर्शन डैमेज ना हो पाए, OMR fold बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात करते हैं, ये जो नीचे लाइनिंग्स है बेटा, इसको भी नहीं छूना है। जैसे कई सारे बच्चे क्या होते हैं, खाली बैठते हैं, पेपर में कुछ आ नहीं रहा तो पता चला कि पेपर में नीचे ही अपने ड्राइंग करना शुरू कर दिया कि एग्जामिनर ने कुछ लिखा है हम भी ड्रॉइंग कर देते हैं। नहीं, आपको यहाँ पे एकदम ब्लैंक छोड़ना है, OMR reader, ठीक है, तो वहां पे वो आपको रीड ही नहीं कर पाएगा OMR, तो इसको नहीं छूना है बिल्कुल भी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात कि जब लास्ट मोमेंट पे कई सारे बच्चे या लास्ट मोमेंट या कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि OMR को जब फिल करते हैं तो ये जो सर्कलिंग होता है वो बहुत इनकम्प्लीट ढंग से करते हैं, बीच में छोड़ देते हैं या कभी बाहर निकाल देते हैं या कभी हाफ फिल करते हैं और कई बार एक को काट के दूसरा भर देते हैं, उसका कोई मतलब ही नहीं है। अगर आपने एक क्वेश्चन में दो एमआर फिल किए तो वो ऑलरेडी इनवैलिड है, ठीक है, उसमें आपके नेगेटिव मार्क्स कटेंगे ही कटेंगे। तो दूसरा बात ध्यान आपको ये देना है कि आप कभी भी OMR को फिल करें और तो एकदम प्रॉपर सर्कलिंग करें। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, OMR को फिल करने के लिए आप एक बॉल पेन रख लीजिए जो थोड़ा सा मोटे निप का हो, तो उससे क्या होगा, जब भी आप सर्कलिंग करेंगे तो वो प्रॉपर जल्दी सर्कलिंग भी हो जाएगी उसमें और कम समय लगेगा। साथ ही साथ जो दूसरी मेजर गलती है आपकी वो ये होती है कि लास्ट मोमेंट पे कई बच्चे OMR fill करना शुरू करते हैं। पूरे दिन जब तक वो पेपर दे रहे होते हैं तो वो क्या करते हैं, सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन पेपर में आंसर स्टिक लगा रहे होते हैं। लास्ट मोमेंट में वो जब OMR fill करते हैं तो टाइम अप हो जाता है। तो बेसिकली क्या है कि आप जो भी क्वेश्चन में श्योर हो उसको OMR में तुरंत फिल कर दें, क्योंकि आपको वहां पे एक भी मिनट एक्स्ट्रा नहीं मिलेगा। उससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपने क्वेश्चन पेपर में कितने सही आंसर मार्क किए हैं, अनटिल एंड अनलेस आपके OMR में उनके आंसर्स नहीं है मेंशन। तो, तो ये भी एक मेजर मिस्टेक है जो आपको ध्यान देना। आके जो स्कैनेबल अटेंडेंस शीट है वो आपके पास एग्जामिनर कुछ इस टाइप से लेकर के आएंगे, ठीक है। स्कैनेबल अटेंडेंस शीट में आपको ध्यान देना है कि जब आप फिल करेंगे आपकी एक फोटो आएगी, फोटो के बगल में आपका रोल नंबर लिखा होगा और आपका सिग्नेचर होगा जो कि आपने वहां पे एग्जाम फॉर्म भरते समय साइन जो अपलोड किया होगा, सेम उसी टाइप का सिग्नेचर आपको अपना यहां करना है जैसा कि आपने फॉर्म भरते समय किया था।
यहाँ पे आपको प्रेजेंट और एब्सेंट मार्क करना होगा, तो एक सर्कल होगा पी का और एक सर्कल होगा ए का, उसको मार्क करना होगा। बुकलेट टेस्ट सीरीज नंबर, ठीक है, तो बुकलेट सीरीज नंबर आपको क्वेश्चन पेपर में ही मेंशन होता है, उसको यहाँ फिल करना होगा। और आंसर सीरीज नंबर भी आपकी ओएमआर में मेंशन होता है, जिसको आपको यहाँ फिल करना रहेगा, ठीक है। तो ये मेजर मिस्टेक्स है जो आपको ध्यान देना है कि यहाँ पे गलती से भी आपको सिग्नेचर अपना सही करना है, सिग्नेचर आपको गलत नहीं करना है, ठीक है। और ध्यान देना है कि अपनी अटेंडेंस शीट में ही आप साइन करें, किसी और कैंडिडेट में ना साइन कर दें। तो ये मेजर मिस्टेक्स हैं जो आपको ध्यान दे रहे हैं पेपर में, क्योंकि कई सारे बच्चे जीवन का पहला पेपर दे रहे होते हैं तो उनको आइडिया नहीं होता है कि ओएमआर कैसा होगा, घबराहट होती है। बट आप पहले से सब कुछ जानते रहेंगे तो आपका टेम्परामेंट एकदम कंट्रोल में रहेगा और आप पेपर को बहुत अच्छे और सटीक तरीके से दे पाएंगे। समय रहते ही ओएमआर भर देना। All the best from my side. जय हिंद, जय भारत।